मुंबई से सांसद गोपाल शेट्टी हमारे साथ हैं। ये उसी इलाके से सांसद है जिस इलाके में दिशा सालियान रहती थी। और अब बात उठ रही है सुशांत सिंह राजपूत जो सुसाइड का मामला जांच हो रहा है, बात उठ रही है कहीं ना कहीं दिशा सालियान ने जब आत्महत्या की थी तो उससे पहले 100 नंबर पर पुलिस को कॉल किया था। सेठी सर से पूछेंगे, सर किस तरीके की इस तरीके की बातें आ रही हैं, कितनी सच्चाई है?
नहीं देखिए, ये बातें मीडिया से ही आ रही है और मैंने कहा कि मेरे पास ऐसा कोई जानकारी नहीं है, लेकिन मीडिया के लोग अगर कहते हैं तो मीडिया का पास भी कुछ ना कुछ हुए बगैर बात नहीं करते हैं। लेकिन मैं मानता हूं कि ये केस अभी बहुत आगे बढ़ चुका है और जो एजेंसी है वो मुझे लगता है कि तथ्यों के नज़दीक पहुंचे हैं और ऐसे समय पर हम लोगों ने कोई मनगढ़ंत बातें कर कर उसको एक नया दिशा देने का प्रयास करने की कोई आवश्यकता नहीं है। देश के लोग, मुंबई शहर के लोग और जो भी इफेक्टेड घर परिवार के लोग, लो, लोगों ने बहुत इंतज़ार किया है और मैं मानता हूं कि और थोड़ा इंतज़ार करने की आवश्यकता है। सारी बातें सामने आ जाएगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
तो बीजेपी सांसद नारायण राणे ने भी इस तरीके के आरोप लगाए थे कि दिशा सालियान के साथ ठीक नहीं हुआ, गलत हुआ।
नहीं, नारायण राणे जी जब बात करते हैं तो वो डिटेल और डेटा अपने पास लेकर बात करते हैं। नारायण राणे जी ने जो भी बात कही होगी तो उनके पास उसके पर्याप्त सबूत होंगे, इसलिए मानना चाहिए कि नारायण राणे जी ने जो कुछ भी कहा है तो उनके पास कुछ ना कुछ तो होगा, तब वो बात कर रहे हैं ना।
कहीं ना कहीं मुंबई पुलिस ने जो जांच की उस पर भी सवालिया निशान उठ रहे हैं, लगातार उठ रहे हैं। हालांकि जो शिवसेना सरकार है वो कह रही है ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अब सीबीआई जांच की चल गई है, लेकिन मुंबई पुलिस की जो कार्यशैली है उस पर सवाल उठ रहे हैं।
नहीं, निश्चित ये दो केस में मुंबई पुलिस भी शक के घेरे में है। मुंबई पुलिस का वैसे एक बहुत बड़ा नाम है और काम भी है, लेकिन आप दस काम अच्छा करते हो तो आपको एक काम गलत करने का अधिकार हमारा संविधान देता नहीं है किसी भी व्यक्ति को भी और व्यवस्था को भी। लेकिन निश्चित इस केस में जिस प्रकार से हैंडलिंग हुआ है वो लोगों के गले उतर नहीं रही है और दूसरी एजेंसियां जांच पड़ताल कर रही है और मैं मानता हूं कि अभी नज़दीक पहुंचे हैं, कुछ ही दिनों में इसका खुलासा हो जाएगा।
उस इलाके से सांसद हैं सर, जिस जब दिशा सालियान के साथ ये घटना घटी थी तो आपको भी इन्फॉर्म किया गया होगा, आपको बताया होगा, तो उस समय क्या, उस समय क्या लगा था आपको पहली नज़र में जो चीज़ें देखी?
नहीं, दिशा सालियन के परिवार, वैसे हम मैंगलोर के हैं, कर्नाटक के हैं, आ, उसके समाज के लोग मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि हम कर्नाटक भी गए, मंत्रियों को भी मिले, आपके पास भी आ रहे, हमको कोई न्याय नहीं मिल रहा है। तो मैंने उनको तब भी कहा था कि आप ऐसा दस जगह पर घूम के बातें करेंगे तो न्याय मिलना संभव नहीं है। आपके पास कुछ बातें हैं, कुछ डाटा है, कुछ सबूत है तो उसको लेकर आइए, तो मैं एक सांसद हूँ तो मैं एजेंसी तक उसको पहुँचाने का काम करूँगा। लेकिन उसके बाद में वो आए नहीं अभी तक।
तो कुल मिला के आपको क्या लग रहा है, केस की जांच जो है अब सीबीआई भी कर रही है तो सही दिशा में जा रही है?
पहले सही दिशा में नहीं जा रही है ऐसा सभी को लगता था, इसलिए तो फिर सीबीआई का उसमें इन्वॉल्व हो गया, इन्वॉल्वमेंट हो गया। और सीबीआई का इन्वॉल्वमेंट होने के बाद में बहुत कुछ बातें बाहर आने लगी है। और सीबीआई जैसे एक एजेंसी, बड़ी एजेंसी और केंद्र के निगरानी में वो काम कर रही है और केंद्र में जब मोदी जी की सरकार है जिसका, जिसके ऊपर पूरे देश के लोगों का विश्वास है और विश्वास काम के ऊपर उन्होंने संपादन किया है और मैं मानता हूं कि सही नतीजे तक सीबीआई के लोग पहुंचेंगे।
क्या लगता है दिशा सालियान केस में भी सीबीआई की जांच होनी चाहिए?
अभी हो रहा है ना, एक बात का गड़बड़ अगर पुलिस पकड़ लेती है तो उसमें से फिर दस बातें बाहर आ जाएगी।
क्योंकि अभी तो सुशांत सिंह राजपूत के मामले में जांच हो रही है तो दिशा सालियान
नहीं, वो, वो पुलिस है, पुलिस का काम है, पुलिस चारों तरफ चारों एंगल से काम करती होगी और उनका काम करने का तरीका है, क्योंकि <clears throat> नतीजे तक पहुंचने के लिए सारे सबूतों को इकट्ठा करना पड़ेगा और जिस दिन भी बात बाहर आएगी तो उसमें आप ये सारे को एक साथ में समेट कर उसका नतीजा सुनने के लिए मिलेगा।
तो कुल मिला के सांसद साहब का यही कहना है गोपाल शेट्टी जी का कि जल्दी से जल्दी जिस तरीके से जांच सही दिशा में अब जा रही है और जल्दी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कैमरामैन नितिन के साथ विनय सिंह, न्यूज़ 24 Delhi.